Could you please implement a singleton class with early initialization and lazy initialization and tell me the drawback which we faced in lazy initialization? Okay, अब ये सारी चीज़ें हमें एक इंटरव्यू में बतानी है और ये क्वेश्चन बहुत फेमस है। आप किसी भी इंटरव्यू में जाना, if you having experience between 0 to 3, आपको ये पूछा ही जाएगा। अब स्टेप्स मैंने यहाँ पे लिख दिए कि हम क्या करेंगे। अगर आपसे इंटरव्यूअर पहले पूछेगा, ज़रूर पूछेगा कि स्टेप्स क्या होंगे, तो हम उनका ऑब्जेक्ट क्रिएशन को कंट्रोल करेंगे और उसको जो ऑब्जेक्ट बनाया उसको एक्सेस देंगे। ठीक है, ये आपको पता होगा अर्ली और लेजी इनिशियलाइजेशन क्या होता है कि अर्ली के क्लास लोडिंग के टाइम में ऑब्जेक्ट बन जाएगा और लेजी कि जब मेरा चाहिए होगा तब ऑब्जेक्ट बनाऊंगा। सिंपल singleton का मतलब आपको पता ही होगा कि जिसका एक इंस्टेंस हो। अब देखते हैं मैं इसको कैसे इंप्लीमेंट करूंगा। तो सबसे पहले मैं बोलूंगा कि यार मेरे को ना उसका जो ऑब्जेक्ट क्रिएशन है उसको रेस्ट्रिक्ट करना है, है ना, मतलब वो मेरे को क्लास से बाहर नहीं चाहिए। तो वो कैसे करता है, पब्लिक not private करेंगे इसको। ठीक है, अब मैंने कंस्ट्रक्टर प्राइवेट कर दिया तो ऑब्जेक्ट क्रिएशन मेरा हो गया कि रेस्ट्रिक्शन हो गया। अब एक मैं इंस्टेंस वेरिएबल बनाऊंगा जिसको मैं प्राइवेट करूंगा, उसका भी क्लास के बाहर एक्सेस नहीं होगा और उसको मैं स्टैटिक बनाऊंगा because मुझे क्लास लोडिंग टाइम पे चाहिए, और उसको मैं रेफरेंस वेरिएबल के टाइप से लूंगा जो मेरे अर्ली singleton क्लास के टाइप का होगा, पब्लिक स्टैटिक, और मैं नहीं चाहता इसकी कोई वैल्यू चेंज कर पाए, तो that's why I will make it final. Okay, और मैं इसको कह दूंगा कि भाई तुम एक काम करो, न्यू singleton क्लास का ऑब्जेक्ट तुम बनाओ। ठीक है, अर्ली जो मेरी क्लास है इसका ऑब्जेक्ट तुम बनाओ यहाँ पे। अब ये बना सकता है because allowed है इसको। ठीक है, अब मैं क्या कह रहा हूँ यहाँ पे कि इसने क्या बोला कि मैंने इसको नाम और दे दूंगा मैं इंस्टेंस। ओके, मैंने इसको नाम दे दिया। अब मैंने जब इसको नाम दिया, ओके, फिर एक मेथड बनाऊंगा मैं जो कि मैं अब एक्सेस दूंगा outside the world, outside this class. मेरे को एक एक्सेस भी तो देना है ना जो मेरा ऑब्जेक्ट बन रहा है उसके लिए। तो उसके लिए बेस्ट चॉइस है पब्लिक स्टैटिक मेथड। तो मेथड भी इसी टाइप का होगा, ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा और मेथड को मैं नाम क्या दूंगा, गेट इंस्टेंस। ठीक है, बहुत सही बात है। और मेथड में मैं सीधे रिटर्न करवा दूंगा जो मैंने इंस्टेंस बनाया है उसे। चलो देखते हैं कि इसकी इंप्लीमेंटेशन क्या होगी। मैंने क्लाइंट क्लास बनाई है, ठीक है, और इसमें आप देखोगे कि अगर मैं इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊं ना तो अलाउड नहीं होगा, मेरा कोड कंपाइल ही नहीं होगा। क्या बोल रहा है कि यार ये प्राइवेट है, ये अलाउड नहीं है। तो चलो अलाउड कैसे होगा कि अगर मैंने बोला कि गेट, अब देखो सिर्फ मेरे पास एक ऑप्शन आ रहा है, मेरे पास इंस्टेंस का भी ऑप्शन नहीं आ रहा जो मैंने ये वेरिएबल बनाया है। क्यों? क्योंकि ये भी मैंने प्राइवेट कर दिया है। ठीक है, और यहाँ पे मैं बोलूँगा उससे गेट इंस्टेंस।
ठीक है। अब आप बोलोगे अश्विनी आपने एक बना दिया, चलो मैं आपको दो बना के दिखाता हूँ। ये एक है और ये दो है, और आपको पता है कि जो इक्वल इक्वल ऑपरेटर होता है वो रेफरेंस कंपैरिजन में यूज होता है। तो अब ये ट्रू रिटर्न करना चाहिए मेरे हिसाब से तो, क्योंकि भाई हर जगह मैं सिंगल ऑब्जेक्ट रिटर्न कर रहा हूँ। तो let me run this question. तो अगर इसका आंसर ट्रू रहा तो मेरा जो एक ही object over the network available होगा या ओवर the project available होगा, ट्रू रिटर्न हो रहा है। तो ये तो आपका रहा कि अर्ली लोडिंग हो गई आपकी, या फिर आपकी ये ईगर लोडिंग हो गई। अब आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है कि यार ठीक है लेजी इनिशियलाइजेशन बताओ और इसके ड्रॉबैक बताओ कि उसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। बारी आती है अब अपने लेजी इनिशियलाइजेशन की, तो उसके लिए मैंने एक क्लास बनाई है यहाँ पे और देखते हैं हम उसको कैसे यूज़ करते हैं। सबसे पहले अपना जो लेजी singleton का जो कंस्ट्रक्टर है हमें वो प्राइवेट बनाना है, क्योंकि मेरे को रेस्ट्रिक्शन लगाना है ऑब्जेक्ट क्रिएशन पे, ठीक है। प्राइवेट बनाया मैंने और इसको प्राइवेट बना के अपन ख़त्म कर देंगे। और जो अपन लास्ट टाइम जो वेरिएबल बना रहे थे, इंस्टेंस वेरिएबल प्राइवेट स्टैटिक ना, तो उसको अपन क्या करेंगे, इस बार फाइनल नहीं बनाएंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि मुझे यार एट ए टाइम उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं देनी। अब मैंने एक मेथड बनाया पब्लिक स्टैटिक, ठीक है, और इसको अपन क्या करेंगे कि लेजी इंस्टांशिएशन रिटर्न करेगा ये, है ना, लेजी singleton क्लास का ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा, और इसको मैं कह दूंगा गेट इंस्टेंस मेरे मेथड का नाम है। अब आपके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए कि यार मैं इसको चेक कर लूँ, है ना, यहाँ पे कि अगर वो नल है कि इफ मैं अगर यहाँ पे अगर मेरे को बोलना भी होगा तो मैं डायरेक्ट इसको नल कर देता हूँ, ठीक है, चेक करने के लिए। तो मैं क्या बोलूँगा कि instance equal equals to null, है ना, अगर मैं ऐसे लिख देता हूँ इक्वल इक्वल्स टू नल, है ना, तो मेरा ऑब्जेक्ट क्रिएट हो जाए, है ना, और नहीं तो वो वापस रिटर्न कर दे। यही तो होगा कि अगर होता है तो do one thing कि instance equals to new lazy, ठीक है, परफेक्ट है। लेकिन यार इसमें ना एक प्रॉब्लम होगी। अब वो प्रॉब्लम क्या होगी कि यहाँ पे जो मेरा है वो नल है। अगर ये मान लो सपोज दो थ्रेड आ जाते हैं इस मेथड में, है ना, तो ये singleton होगा ही नहीं। अगर एट ए टाइम दोनों थ्रेड अगर इसको एक्सेस कर रहे हैं तो दो ऑब्जेक्ट बन जाएंगे, है ना। अगर मेरे दो थ्रेड, एक थ्रेड और दोनों थ्रेड इस वाले ब्लॉक में अंदर चले जाते हैं तो वो दो थ्रेड दो दो ऑब्जेक्ट बना लेंगे। तो उसको मैं क्या करूँगा, उसको रिजॉल्व करने के लिए कि यार मैंने क्या बोला, ये तो ठीक है, ये वाली बात तो ठीक है, लेकिन इस वाले के अंदर मैं लगाऊंगा कि मेरे को सिंक्रोनाइज चाहिए। अब जो सिंक्रोनाइज लॉक होगा वो मैं क्लास लेवल लॉक लगाऊंगा कि मेरे को ना क्लास लेवल लॉक चाहिए। अब सिंक्रोनाइज ब्लॉक के अंदर आके भी let suppose दो ऑब्जेक्ट हैं, है ना, अगर मैंने डायरेक्ट ये इंस्टांस के अंदर इस मेथड के अंदर मैं यहाँ आया और मैंने इसमें असाइन कर दिया कि मैंने ऑब्जेक्ट बना दिया, तो समझो इस वाली लाइन नंबर 15 पे अगर दो थ्रेड आते हैं, एक यहाँ आ जाता है और एक यहाँ वेट करता है और एक अंदर चला जाता है। तो वो तो चेक ही कर रहा है ना कि इंस्टेंस की वैल्यू नल है, तो मैं तो आ गया यहाँ पे, तो इसका मतलब दो ऑब्जेक्ट फिर से बन जाएंगे। तो हम फिर से चेक करेंगे कि जो मेरे इंस्टेंस की वैल्यू है वो अभी तक नल है क्या बड़ी, ठीक है। तो ये इसको कहते हैं अपन डबल चेकिंग। ओके, अगर है तो क्या बोलो कि return instance equals to new, new क्या, लेजी लोडिंग। ओके, यानी कि lazy singleton class, not lazy loading. अब आपने क्या बोला यहाँ पे कि यार ये मेरा प्राइवेट कंस्ट्रक्टर था, ठीक है, और इस मेथड के अंदर मैंने डबल लेवल लॉक लगाया, मतलब डबल चेकिंग लगाई है, मतलब लेवल क्लास लेवल लॉक है लेकिन डबल चेकिंग लगाई। कैसे, अब मैं क्यों कर रहा हूँ ये समझने की कोशिश करूँ। 15 वाली लाइन पे दो थ्रेड आ गए, ठीक है। अब आपने बोला, आपने ये तो बोल दिया था नो प्रॉब्लम, दो थ्रेड आ गए, एक इसके अंदर चला गया ब्लॉक के अंदर और एक यहीं वेट कर रहा है। तो जब ये पूरा T1 वाला कंप्लीट हो जाएगा पहला थ्रेड, तो T2 जाके फिर दोबारा से क्रिएट कर देगा ना। अगर मैं ये वाला चेक नहीं लगाऊंगा डायरेक्ट, अगर मैंने ये वाली लाइन पटक दी होती यहाँ पे, ठीक है, ये वाली लाइन लिख दी होती, नॉट पटक दी होती, ठीक है, अगर मैंने ये वाली लाइन यहाँ पे ऐसे लिख दूंगा तो ये दो बना देगा ना, क्योंकि दोनों थ्रेड यही है इस वाले ब्लॉक के अंदर। That's why हम डबल चेक कर रहे हैं इसको, ठीक है। अब फिर से अपन एक काम करते हैं, ये एरर क्यों थ्रो कर रहा है, मिसिंग रिटर्न स्टेटमेंट, ठीक है। तो अगर ये होता है तो ठीक है, नहीं तो आप बाहर आ जाओ और रिटर्न कर दो, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा यहाँ से कि मेरा रिटर्न स्टेटमेंट हो गया, पार हो गया, और इसको यहाँ लगा देते हैं, ठीक है। अब देखो मैं फिर से क्लाइंट में जाता हूँ, इतने कोड को मैं कमेंट करूँगा और मेरे को लेजी इनिशियलाइजेशन चाहिए, ठीक है। Lazy class lazy equals to, अगर फिर से न्यू मैं दिखाता हूँ करके, नहीं चलेगा, कंस्ट्रक्टर अवेलेबल ही नहीं होगा, बोलेगा प्राइवेट है, ठीक है, समझ में आ गया। अब क्या करोगे आप, फिर दोबारा से वही तरीका कि मैं बोलूँगा कि भाई लेजी और फिर गेट इंस्टेंस दे दो मुझको, है ना। अब ये मेरे को दो ऑब्जेक्ट चाहिए क्योंकि मेरे को दिखाना है बराबर है या नहीं है, है ना। तो ये हो गया मेरा पहला और ये हो गया मेरा दूसरा। तो अगर ये बराबर होंगे तो फिर इनका आंसर ट्रू आना चाहिए, है ना, equal equals to second one. चलो इसको चलाते हैं, पता चल जाएगा क्या है।
रन करते हैं, अगर ट्रू आया तो सही है, लेकिन आप ना हमेशा इसको ज़रूर याद रखना, अगर आप ये ट्रू आया वैसे आंसर है ना, ठीक है, लेकिन मैं क्या बता रहा था कि आप इसको याद रखना कि अगर आपने ये डबल चेक नहीं की तो फिर आपसे वो पूछेगा कि मल्टी थ्रेडिंग आप कैसे प्रिवेंट करोगे, तो उसमें थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है ना। और वैसे आप क्या करना है आपको कि जाके सीधे अप्लाई कर देना है कि ये जाके सिंक्रोनाइज ब्लॉक है, इसलिए मैं डबल चेकिंग लगा रहा हूँ, क्लास लेवल लॉग ले रखा है मैंने। फाइन फाइन, ठीक है। मैं मिलता हूँ एक नई वीडियो में आपसे और नए क्वेश्चन के साथ में। अगर ये वीडियो से कुछ हेल्प मिल रही है, वीडियो अच्छी लग रही है तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, और मुझे बता सकते हो अगर किसी और टॉपिक पे या किसी और क्वेश्चन पे वीडियो बनानी है तो, ठीक है। I will see you next video, till then take care, bye bye.